हेलो दोस्तो ये दिया भी इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सस्क्राइब करके बेड़ आइकॉन प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर कहानी के नोटिपेकिशन आप तक पहुच सके और कहानी जैसी भी लगे हमें कमेट करके जरूर बताईएगा ये कहानी है एक लड़की की जो अकाल मुर्तिव के बाद एक खौफनाक चूड़ेल बन गई और जिसने अपने हत्यारो उपर दर्दनाक कर डाया जिससे उनकी रूह काप गई त्रिशा एक सुंदर लड़की थी वह तेजपुर गाउ में अपने मा और बाबा के साथ रही थी त्रिशा माबाप की एक लोटी आउलाद थी इसलिए उसके माता पिता उससे बहुत प्यार करते थे हर खुपसूरत लड़की की तरह त्रिशा का भी एक सपना था शादी करके परिवार बनाना और एक खुशाल जिन्द की जिना त्रिशा के माता पिता ने उसकी शादी पडोस के गाउ के मितिलेश नामक एक अनात लड़के से तै कर दी थी त्रिशा ने भी अपने माता पिता का मान रखते हुए उस शादी के लिए हाँ कर दी कुछी दिनों में मितिलेश और त्रिशा एक दूसरे के करीब आने लगे लेकिन तेजपूर गाउ के सरपंच और उसके भाई बलवन्द को ये बात पसंद नहीं आई क्योंकि सरपंच चाहता था कि त्रिशा की शादी उसके भाई के साथ हो किसी बाहर गाउवले के साथ शादी के वह खिलाप था सरपंच ने बहुत बार त्रिशा के पिता से भी बात की थी पर वह इस बात से बिलकुल भी राजी नहीं थी क्योंकि उनने अपनी बेटी की खुशी ज़्यादा प्यारी थी त्रिशा और मितिलेश की शादी में बस एक महिना बाकी था फिर उस खप्टी सरपंच ने एक घिनोनी चाल चिली एक रात त्रिशा और मितिलेश त्रिशा के मामा के घर से एक जलसा करके लोट रहे थे सर्पंच उन पर बहुत दिनों से नजर गड़ाई हुए था वह बस मोके की तलाश में था और वह उसे उस रात मिल गया घर आने के लिए त्रिशा और मितिलेश ने जंगल वाला छोटा रास्ता ले लिया था वहाँ सरपंच बलवांत और उसका मुनिम बिर्जु तीनों जंगल की घनी जाडियों में किसी भेडिये की तरह घात लगा कर बेटे थे जब वह प्रेमी जोड़ा हातेओं में हात लेकर एक दुसरे में गुम होकर पूरी दुनिया को बुरा कर जंगल के बीचो बीच पहुचा तब सरपंच और उसके भाई ने पीचे से आकर बड़े पत्थरों से दोनों के सीर पर इतनी नफरत से वार किया कि वह दोनों बीना चिके ही बेहोश हो गए भिर्जु ने मितिलेश को ठिकाने लगा दिया और तब तक सरपंच और बलवन्त ने त्रिशा के साथ वह कर दिया जिस अपरात से पूरे समाज को नफर थे अपने नापाक इरदों को अंजाम देने के बाद उन्होंने त्रिशा का घाला घोटकर उसे कुवे में फेक दिया अगले दिन त्रिशा के माबाबा और गाव वाले मितिलेश और त्रिशा को धुनने लगे तो उन्हें दोनों की लाशे मिली पूरे गाउ में शोक महुल था त्रिशा के माबब भी बेटी की जाने के बाद कुछ दिनों में गाउ छोड़कर चले गए पर त्रिशा कहते हैं न एक लड़की की पवित्र रूँ का चुडल बनने का कारण उसकी अधूरी इच्चा होती ह इसलिए त्रिशा को अभी तक मुक्ती नहीं मिली थी नियती से कवया बूरी किस्मत से एक शाम सरपंच बलवंद और बीर्जू तीनों शेहर के किशी शेराप खाने से लोट रहते और उन्होंने भी जंगल का वही छोटा रास्ता चुना उस वक्त बलवंद नशे में नही था इसलिए वह जिप चला रहा था और वह ठीक उसी जगा जंगल के बीचों बीच धक्के खाकर खराब हो गई जहाँ उन्होंने त्रिशा और मितिलेश को मारा था दिन ढलने में कुछी समय भाकी था बलवंद ने जिप से उतर कर गाड़ी का बोलेट खोल के चेक किया पता चला कि जिप में जो पानी था वो पूरी तरह से खतम हो चुका था और उनके पास तो पिने के लिए भी पानी नहीं था जब यह बात बलवंद ने उसके भाई सरपंज को बताई तब उसने नशे की हालत में बलवंद को गालिया भकी और उसे पास के कुए से पानी लाने का आदेश दिया जीब के पीछे की सीट पर बिर्जु भी नशे की आलत में सोया था अब अकेले उसे जंगल के कुए पर जाना था बल्वांत मरता क्या न करता उसने गाड़ी में से पानी की बड़ी सी खाली बोटले उठाई और अकेले कुए की तरब चल दिया जब वह कुए के नस्धिक पोचा तब उसे वह सब यादाने लगा कैसे उन्होंने तृषय की हत्या की थी और उसी कुए में उसकी लाश को फेकि थी बल्वांत में खुद को होश में लाया और कुए के पास पानी निकलने की रसी धुनने लगा पर उसे वह नहीं मिली अब बल्वन्द पर कुवे में उतरने की नोबत आ गई थी इसलिए वह मन ही मन डर भी रहा था क्योंकि सुरज पूरी तरह से ढलने में बस कुछी पल बाकी थे इसलिए बल्वन्द भागते भागते जीप के पास गया और जीप में से लाल्टेन और एक छोटी टॉस ले ली बल्वन्द को बिर्जु कुछ-कुछ होश में लग रहा था इसलिए उसने उसे भी अपने साथ में ले लिया फिर दोनों मिलकर कुवे के पास आ गए तब तक सुरज पूरी तरह ढल चुका था और अंदेरे ने मोत की चादर से जंगल को ढख लिया था बल्वन्द ने बिर्जु को लाल्टेन जला कर दी और कुवे के पास खड़ा किया कुवे को देखकर बिर्जु भी डर गया था उसे भी अपने किये हुए पाप याद आने लगे थे बल्वन्द टॉर्च लेकर कुवे की सिडियों से धीरे धीरे नीचे उतरने लगा जब वह कुवे के ठीक बीच में पहुचा तब बल्वन्द को ऐसा मैसस होने लगा कि उसके साथ साथ ही पीचे से कोई नीचे उतर रहा है बलवन ने टॉर्च की रोशनी में पलट कर देखा पर वहाँ कोई नहीं था उसने एक बार बिर्जु को आवास दी बिर्जु, ओ बिर्जु, क्या बात है, कुछ नहीं और उसका जवावाने के बाद बलवन फिर से नीचे उतरने लगा और जब वह आकरी और सबसे बड़ी सिडी पर जाकर खड़ा हुआ तबी आचानक उसे बिर्जु की दर्दनाक चीक सुनाई दी चीक की करकश आवास से कुवे के अंदर खड़ा बलवन फिर उटा और कुवे की दिवार से चिपक के खड़ा हो गया उसे समझ में नहीं आ रहा था कि उपर जविया नहीं और तबी अचानक तेजी से एक गोल आकर की चीज पानी में गिरी टॉर्ज की धिमी रोशनी में बलवन गिरती चीज को सही से देख नहीं पाया आवास से ही वह बेहत डर गया और कुछ समय के लिए उसने आखे मुन ली और जब उसकी आख खुली तब सामने का बयानक नजारा देख मोत की धशत से उसकी रूख आप गई क्योंकि पानी में गिरी गोल आकर की चीज बिर्जु का कटा सीर था और जब उह पानी पर तेर रहा था कटे सीर की आखे बलवंद पर ही ठीकी थी इसलिए बलवंद बीना पानी लिये ही कुवे से बाहर निकला कुवे के बाहर बिर्जु के शरीर के तुकडे थे वह देखने के बाद बलवंद ने वहां से सरसपट दोड लगाई तबी उसके रास्ते में अचानक त्रिशा सामने आई वही लाल खुन से सनी साडी खुले बाल सीर पर गहरा घाव जिससे अभी भी खुन बै रहा था बलवंद त्रिशा को चुडेल के रूप में देख कापते हुए जमिन पर गिर पड़ा मुझे माप कर दो मुझे माप कर दो कहिकर गिरगिराने लगा मोका देखकर बलवंद चुडेल चुडेल चिल्लाती हुए जीब तक पहुचया सरपंच भी जंगल में चीकिने चिल्लाने की आवाजे सुनकर उट गया था और जब बलवंद ने उसे त्रिशा के बारे में बताया तो पलवर में उसका पूरा नशा उतर गया और दोनों पैदली गाव की और भागने लगे टॉर्च अब सरपंच के हाथ में थी और वह आगे और बलवंद पीचे पीचे भाग रहे थे अच्यारक सरपंच को लगा कि वह स्रिप आकेलाई भाग रहा है इसलिए उसने पीचे मुण कर देखा तो बलवंद अब पीचे नहीं था उसी वक्त पूरा जंगल बलवंद की मोत की चीक से गुण जूटा और सरपंच को एक आवाज सुनाई दी सरपंच तुझे इतनी आसान मोत नहीं मिलेगी तेरे पात के तरजु में पात की गिंती बहुत ज़्यादा है तुझे एक बुरी मोत मिलेगी सरपंच अपनी जान मुट्टी में लेकर गाव की और भाग रहा था तबी त्रिशा उसके सामने आकर खड़ी हुई उसका वह भ्यानक रूप देखकर डर से सरपंच की आवाद हलक में ही धब गई मोत को सामने देख सरपंच और तेजी से भागने लगा त्रिशा भी उसके पीचे पीचे आ रहे थी तबी सरपंच आचानक रूख गया क्योंकि उसके सामने खुन से सनी भरी मितिलेश की प्रित आत्मा खड़ी थी पीचे चुडेल और आगे मितिलेश अब सरपंच पर धीरे धीरे डर हावी होने लगा था अती डर से उसकी मती भ्यमित होची की थी वह हज भी रहा था और बीज-बीज में रो भी रहा था माफी भी मांग रहा था गाली भी दे रहा था अगली सुबह गाव की लोगों को सरपंच कुडे दान पर बेटा मिला जो वहाँ से कुडा करकट उटा कर खा रहा था डर से उसने अपना मानसिक संतुलन खो दिया था उसके अपने घरवाले भी उसे घर में न रख सके और कुछी दिनों में कुडे दान पर ही गाव के भाटकने वाले पागल कुट्टों से खाना चिनते वक्त हुई जड़प में कुट्टों के एक समोहने उसे जिन्दा फार दिया और यह था सरपंच के बुरे कर्मों का आंत त्रिशा के कहे अनुसार वह एक बहुत बूरी मोत मरा हमारी और भी डरावनी कहानिया सुनने के लिए स्क्रीन पे जो विडियो दिक रहा है उसे क्लिक कीजिए और डरावनी कहानियों का मजा लिजिए